ग्रूमिंग का मतलब ना सिर्फ ये नहीं होता कि सलोन्स में जाके अच्छा सा हेयर कट और हेयर कलर करवाओ या फिर ब्रांडेड और बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली कपड़े डालो। Grooming is an art of self presentation. तो पर्सनालिटी को ग्रूम करने के लिए दो डिफरेंट एस्पेक्ट्स होते हैं, एक होता है मेटाफिजिकल एस्पेक्ट और एक होता है फिजिकल एस्पेक्ट। फिजिकल एस्पेक्ट का मतलब होता है जिसमें कि हम अपनी अपीयरेंस पे फोकस करते हैं, और मेटाफिजिकल एस्पेक्ट होता है जिसमें कि हम अपनी पर्सनालिटी की ट्रेट्स और एटीट्यूड्स पे फोकस करते हैं। ऑल इन ऑल इन दोनों एस्पेक्ट्स पे फोकस करके हम अपनी पर्सनालिटी को और ज़्यादा ग्रूम करते हैं, अपनी पर्सनालिटी को डेवलप करते हैं अपना बेटर वर्जन बनने के लिए। हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे ग्रूमिंग टिप्स शेयर करूंगी जिनको फॉलो करके आप अपनी पर्सनालिटी को पहले से ज़्यादा अट्रैक्टिव और मैग्नेटिक बना सकते हो। इन केस आप मेरा वीडियो आज पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना, ताकि जो मैं इसका सेकेंड पार्ट अपलोड करूँ ना, जिसमें कि हम मेटाफिजिकल एस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे अपनी पर्सनालिटी को वेल ग्रूम्ड और अट्रैक्टिव बनाने के लिए, तो वो आपसे मिस ना हो। सबसे पहले हम बात करते हैं बालों के बारे में। बालों को ना एक तो क्लीन होना चाहिए, ऑल्टरनेट डेज पे उनको वॉश ज़रूर करना चाहिए, प्रॉपर कंडीशन ज़रूर करना चाहिए, और इन केस डैंड्रफ है तो डैंड्रफ को ज़रूर ट्रीट करना चाहिए, जिसमें कि आप सिंपल मस्टर्ड ऑयल को हीट करके उसमें वन स्पून लेमन ऐड करके वॉश करने से वन आवर पहले उसको स्कैल्प पे अप्लाई करके छोड़ दो, उसके बाद अपने हेयर वॉश कर लो, तो उससे डैंड्रफ जो है वो ट्रीट हो जाती है। हेयर ना तो ऑयली होने चाहिए ना ही बहुत ज़्यादा ड्राई होने चाहिए, एक बैलेंस होना चाहिए। ऑयल हमेशा हेयर को वॉश करने से पहले ही अप्लाई करना चाहिए, हेयर को वॉश करने के बाद अप्लाई नहीं करना चाहिए। और जो मेल्स हैं जो कि वेट लुक चाहते हैं उसके लिए वो हेयर पे ऑयल अप्लाई करते हैं, तो वो बेटर है कि रूट्स को टच ना करें, सिर्फ जो ऊपर ऊपर के जो हेयर सरफेस है उस पर हल्का सा ऑयल अप्लाई करें, क्योंकि जब रूट्स पे ऑयल होता है ना तो वो क्या होता है कि स्वेटिंग के साथ वो ऑयल भी फेस पे आ जाता है, जो कि देखने में अच्छा नहीं लगता। अपने हेयर को टाइम टू टाइम ट्रिम कराते रहना चाहिए ताकि एक नीट अपीयरेंस हो उनकी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो आपकी जुल्फ़े हैं वो लहरा लहरा के बार बार आपके फेस पे ही आती जा रही हैं, तो उससे एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट नहीं होता है। इसलिए जो हेयर है ना वो प्रॉपर अपनी जगह पे सेट होने चाहिए। कई बार पूरी पर्सनालिटी बहुत वेल ग्रूम्ड होती है, सिर्फ एक हेयर मैनेज नहीं होते जिनकी वजह से सारा कबाड़ा हो जाता है। कौन सा हेयर कलर, कौन सा हेयर कट आपको सूट करेगा, प्रोफेशनल एडवाइस लेके फिर करवाना चाहिए। दूसरा, हमें लिप्स की प्रॉपर केयर करनी। अगर हम किसी से बात कर रहे हो और हमारा उसके लिप्स पे एकदम से ध्यान जाए और देखें कि उसके लिप्स बहुत क्रैक्ड हैं और वो बहुत रफ और ड्राई से लग रहे हैं, तो उसकी एक अच्छी इमेज क्रिएट नहीं होती। तो इसलिए हमें लिप्स का भी ध्यान करना चाहिए, चाहे वो मेल हो चाहे एक फीमेल हो।
एक लिप बाम ज़रूर यूज़ करना चाहिए। अगर आप लिप बाम नहीं यूज़ करते हैं तो सिंपल जो घर में मलाई होती है, मलाई को हल्का सा लेके या देसी घी को लेके अपने लिप्स पे हल्का सा लगा लेना चाहिए ताकि जो लिप्स हैं वो प्रॉपरली मॉइस्चराइज रहें। साथ ही साथ वाटर इंटेक भी पूरा सही रहना चाहिए। अगर हम डिहाइड्रेटेड होते हैं, पानी कम पी रहे होते हैं, तो उससे भी हमारे लिप्स ड्राई होते हैं। अगर लिप्स ड्राई होते हैं ना और क्रैक्ड होते हैं, सामने वाले के तो माइंड में जो भी इमेज क्रिएट होती है, हम खुद भी कंफर्टेबल नहीं रहते, हम खुद भी कॉन्शियस रहते हैं। बार बार मन करता है कि पानी पी लें, बार बार ऐसा मन होता है कि टंग लगाकर जो लिप्स हैं उनको गीला कर लें। तो अगर हम कंफर्टेबल नहीं होंगे तो हमारी जो ओवरऑल पर्सनालिटी है ना वो भी डल रहेगी। अपने आप को ग्रूम करने के लिए नेक्स्ट टिप ये है कि आपको स्मेल करना है अच्छा, आपके पास से अच्छी अच्छी खुशबू आनी चाहिए। तो उसके लिए आपको एक डिओड्रेंट और एक परफ्यूम ज़रूर यूज़ करना चाहिए ताकि आपको अपने पास से तो अच्छी अच्छी खुशबू आए ही, साथ ही साथ कोई आपके पास से भी निकले तो उसको बॉडी ऑर्डर आने की जगह अच्छी अच्छी खुशबू आए आपके पास से। इससे आपकी एक अच्छी इमेज क्रिएट होती है। क्योंकि अगर कोई बहुत अच्छी पर्सनालिटी वाला पर्सन भी हो ना, और अगर आप उसके पास जाओ और उसके पास से बॉडी ऑर्डर आ रही हो, तो क्या होगा कि आप रेजिस्ट करोगे उसको थोड़ा, आपका मन होगा कि वो आपसे थोड़ा सा दूर हो जाए, आप अवॉइड करोगे उसको, तो उसकी जो ओवरऑल पर्सनालिटी थी ना वो फीकी पड़ जाती है because of that one thing. Deo perfume लगाने का मतलब ये नहीं है कि आप उनसे बिल्कुल नहा कर ही बाहर निकलो। जैसे टीवी में एड्स आती है ना कि बस ऐसे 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 करके तीन चार बॉटल्स उड़ेल ही लेते हैं अपने ऊपर, तो उससे क्या दिखाते हैं कि उसके बाद बस लड़कियां और जो भी पास से निकल रहा है वो ऐसे नशे में और खुश होता सा जा रहा है, और उसका ना सच्चाई और हकीकत से कोई लेना देना नहीं है। अगर बहुत ज़्यादा परफ्यूम लगाओगे, बहुत स्ट्रॉन्ग परफ्यूम लगाओगे, उससे क्या होगा कि आपके आसपास वाले लोग ना इरिटेट हो जाएंगे। किसी को भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्मेल्स अच्छी नहीं लगती हैं। तो आपको ये सोचना है कि आपने परफ्यूम सिर्फ इसलिए लगाना है ताकि आपको अपने पास से अच्छी खुशबू आए और साथ ही साथ जो बॉडी ऑर्डर है आप उसको टैकल कर सको। साथ ही साथ माउथ ऑर्डर को भी टैकल करना है। दिन में दो बार ब्रश करो, कुछ भी ऐसा स्मेली खाओ जैसे अनियन गार्लिक ऐसा कुछ खाओ तो उस टाइम पे भी कोशिश करो कि कोई माउथ वॉश हो जो आपके पास हो। टीथ प्रॉपर क्लीन होने चाहिए। जब भी कुछ खाओ तो उसके बाद अपने माउथ को अच्छे से वॉश करके आओ, रिंस करके आओ और चेक कर लो एक बार मिरर में कि कुछ भी जो आपने खाया था उसके कुछ निशान जो हैं आपके दांतों में बता ना रहे हों कि आपने अभी क्या खाया था। नेक्स्ट, अपनी पर्सनालिटी को अट्रैक्टिव बनाने के लिए आपको अपनी स्किन का ध्यान रखना है। स्किन क्लीन और मॉइस्चराइज होनी चाहिए। तो दिन में दो बार एटलीस्ट फेस वॉश से अच्छी तरह वॉश करके स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर करना चाहिए ताकि जो स्किन है उसकी अपीयरेंस फ्रेश हो, डल ना लगे स्किन। साथ ही साथ अपने स्किन को टैनिंग से प्रिवेंट करना है, तो इसलिए सन ब्लॉक चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, उनको दोनों को ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। चाहे क्लाउडी डे हो, चाहे आप घर के अंदर हो, आप कहीं ना जा रहे हो, तो भी आपको सन ब्लॉक ज़रूर अप्लाई करना चाहिए क्योंकि वो प्रिवेंट करता है स्किन की एजिंग को भी और स्किन को टैन होने से भी। तो स्किन सिर्फ फेस की नहीं, पूरी बॉडी की स्किन का आपको ध्यान रखना है। आपको जो ये वाले एरियाज़ होते हैं जो डार्क हो जाते हैं इनका भी ध्यान रखना है।
साथ ही साथ जब हम अपने फेस की बात करें ना तो आइज़ आइज़ के अराउंड जो स्किन होती है कॉर्नर्स पे यहाँ, ये भी ड्राई हो जाती हैं। ड्राई होने की वजह से क्या होता है कि क्रस्ट यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, वाइट वाइट सा, जो कि दिखने में अच्छा नहीं लगता, जिसकी वजह से हमारी ओवरऑल पर्सनालिटी का एक नेगेटिव इंप्रेशन क्रिएट होता है। इसलिए जब स्किन को मॉइस्चराइज करो तो अपनी आइज़ के कॉर्नर्स को भी अच्छी तरह से मॉइस्चराइज करना चाहिए और क्लीन करना चाहिए। और जो भी आप प्रोडक्ट अपने फेस पे अप्लाई करो, कोई भी क्रीम अप्लाई करते हो, मॉइस्चराइजर, सन ब्लॉक, उसको अपने ईयर्स और नेक और आपके चेस्ट का जितना पार्ट विजिबल है उस पर भी ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होता है कि फेस और बाकी का जो एरिया है वो बिल्कुल अलग अलग लगते हैं। इसी के साथ जो फेशियल हेयर्स हैं उनका भी ध्यान रखना है। जो मेल्स हैं उनको ईयर के और नोज़ के hair time to time trim करते रहना चाहिए। अगर उन्होंने बियर्ड रखी हुई है तो उसको भी टाइमली ट्रिम करना चाहिए। फीमेल्स को भी फेशियल हेयर को टैकल करने के लिए पूरा जंगल होने की वेट नहीं करनी चाहिए, टाइम टू टाइम इनको डील करना चाहिए। जो भी आप करवाते हो वैक्सिंग, थ्रेडिंग, ट्रिमिंग, उसको रेगुलर करवाते रहना चाहिए। हैंड्स की भी हमें प्रॉपर केयर करनी है। जितनी बार आप हैंड वॉश या सोप से हैंड को वॉश करो ना तो हैंड्स को मॉइस्चराइज ज़रूर करना चाहिए। जितने ज़्यादा वो ड्राई रहेंगे और ज़्यादा वो रफ होंगे उतनी ही जल्दी उनकी एजिंग होगी। साथ ही साथ जो हमारे हैंड्स में नेल्स हैं उनका भी पूरा ध्यान रखना है। और ध्यान रखने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि पार्लर जाके मैनिक्योर करवा के आ जाओ, खुद भी जो रेगुलर आपको ध्यान रखना है वो ये कि nails properly trimmed and file होने चाहिए, अनइवन नहीं होने चाहिए आपके नेल्स, सारे एक जैसी लेंथ के होने चाहिए। कई लोग क्या करते हैं ना कि नेल्स को इतना ज़्यादा कट कर लेते हैं कि ऐसा लगता है कि उनकी स्किन ही स्किन रह गई है, नेल्स तो बेचारे ज़रा से कहीं पे दिख रहे होते हैं। नेल्स की लेंथ एटलीस्ट इतनी होनी चाहिए जो आपकी स्किन को फिंगर्स की कवर कर रही हो। नेल पेंट या तो लगा हुआ हो या फिर नहीं लगा हुआ हो, बट आधा पचादा नहीं लगा होना चाहिए। अगर वो आधा पचादा लगा हुआ है ना तो उससे ना आपकी इमेज ऐसी लगती है कि आप बहुत लेज़ी हो, जिससे कि आपकी पर्सनालिटी अट्रैक्टिव नहीं लगती है, लेज़ी पर्सनालिटी लगती है। और कई बार क्या होता है कि नेल्स बहुत रफ हो जाते हैं, तो नेल्स के लिए एक नेल बफर आता है, नेल बफर ज़रूर यूज़ करना चाहिए, जिसको नेल्स पे रब करने से ना नेल्स शाइनी लगते हैं। नेल्स के साइड पे क्यूटिकल्स होते हैं, ये क्यूटिकल्स क्या होता है मोस्टली रफ हो जाते हैं, ड्राई हो जाते हैं, तो इनको हमें पुश करना होता है अंदर की तरफ। खुद से हमें इसे कट करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, क्योंकि कई बार हम कट करते हैं ना तो उससे वो बहुत ज़्यादा कट हो जाते हैं, जिससे फिंगर्स बहुत ज़्यादा रफ दिखती हैं। प्रॉपरली मॉइस्चराइज रखोगे अगर आप हैंड्स को तो वैसे ही वो बहुत ज़्यादा रफ नहीं होंगे, बट हम उनको अंदर की ओर हमें उनको पुश कर लेना चाहिए। नेल्स अगर नीट क्लीन एंड ट्रिम्ड होते हैं, हैंड्स मॉइस्चराइज होते हैं, तो आप बहुत कॉन्फिडेंटली अपने हैंड्स को भी यूज़ करते हो सामने वाले से बात करते हुए। इस चीज़ को लेकर आप कॉन्शियस नहीं होते कि मेरे हैंड्स दिखने में या मेरे नेल्स दिखने में कैसे लग रहे हैं। अपने लुक्स को और ज़्यादा एनहांस करने के लिए एक्सेसरीज़ को भी यूज़ करो।
एक्सेसरीज वो होनी चाहिए जो आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी को कॉम्प्लीमेंट करती हो, ऐसी नहीं होनी चाहिए कि जो आपकी पर्सनालिटी को टेक ओवर कर जाए। ज्वेलरी जितनी मिनिमम हो यूज़ करो, लेकिन एक वॉच जो है वो ज़रूर ऐड ऑन करो। जब आप वॉच पहनते हो तो आपकी इमेज एक ऐसे पर्सन की क्रिएट होती है जो कि टाइम को इंपॉर्टेंस देता है और टाइम की वैल्यू करता है, जो कि आपकी पर्सनालिटी को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है। ऐसे ही ड्रेसअप भी आपको वैसे ही होना है जो कि आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी को सूट करता हो। आपको कभी भी ब्लाइंडली फैशन ट्रेंड को फॉलो नहीं करना चाहिए। फॉलो करना चाहिए लेटेस्ट फैशन ट्रेंड को, बट ब्लाइंडली नहीं करना चाहिए। अपने कॉमन सेंस यूज़ करने चाहिए, कॉन्शियस डिसीजन लेना चाहिए कुछ भी नया ट्राई करते हुए कि क्या ये मुझ पे सूट करेगा। जो भी आप ड्रेस पहनो वो प्रॉपर फिटिंग की होनी चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा लूज़ ओवर साइज ड्रेस पहनते हो तो आप लेज़ी दिखते हो, और जब आप बहुत ज़्यादा टाइट क्लोथ्स पहनते हो तो उससे आप अनकंफर्टेबल अपीयर होते हो, और जो कोई पर्सन अनकंफर्टेबल अपीयर हो रहा होता है तो उसकी पर्सनालिटी डल लगती है अट्रैक्टिव लगने की बजाय। इसलिए जो भी ड्रेस पहनो वो प्रॉपर फिटिंग की होनी चाहिए। ऐसी ड्रेस पहननी चाहिए कि जिसमें आप कंफर्टेबल फील करो, कॉन्फिडेंट फील करो, जो कि वेदर के अकॉर्डिंग हो, ओकेज़न के भी अकॉर्डिंग हो। जैसे कि अगर आप इंटरव्यू देने जा रहे हो और वहाँ पर आप फ्लोरल प्रिंट्स की शर्ट पहन के जाते हो या फिर बहुत ही ज़्यादा ग्लिटरी ड्रेस पहन कर जाते हो तो वो उस ओकेज़न के अकॉर्डिंगली राइट नहीं है। तो dress according to occasion, dress according to your comfort and dress according to your body type. और जो आप शूज़ पहनो वो भी कंफर्टेबल होने चाहिए, सिर्फ ट्रेंडी नहीं होने चाहिए, क्योंकि अगर आप अनकंफर्टेबल फील करोगे तो आप कॉन्फिडेंट नहीं दिखोगे, आप कॉन्फिडेंट नहीं दिखोगे तो आपकी पर्सनालिटी अट्रैक्टिव होने की जगह डल लगेगी। शूज़ क्लीन होने चाहिए और आपके पूरे अटायर को मैच करते होने चाहिए। कई बार हमें ये लगता है कि शूज़ की तरफ कोई ध्यान नहीं देगा, लेकिन रिसर्च ये बताती है कि जब भी हम किसी पर्सन को देखते हैं ना तो सबसे पहले हमारा ध्यान उसके शूज़ की तरफ जाता है। तो हमारा देखते हुए तो शूज़ की तरफ ध्यान जाता है, लेकिन जब हम अपने बारे में सोचते हैं तो हमें लगता है कि शूज़ की तरफ किसी का ध्यान नहीं जाने वाला। तो इसीलिए shoes proper neat and clean होने चाहिए। और इवन शूज़ और सैंडल्स के जो साइड्स होती हैं ना, उनका भी ध्यान रखना है कि जो साइड्स एंड सोल्स हैं वो भी प्रॉपरली क्लीन हो, क्योंकि कई बार उनकी तरफ ध्यान ही नहीं जाता, हम सिर्फ ऊपर ऊपर से क्लीन कर लेते हैं, जो साइड्स होती हैं वो क्लीन नहीं होती हैं, जो कि देखने में अच्छी नहीं लगती। ऑल इन ऑल अगर आप एक attractive personality चाहते हो तो आपको फिजिकल ग्रूमिंग की तरफ ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। अपने हाइजीन लेवल की, अपनी फ्रेशनेस की, आप क्या पहन रहे हो उसकी, हर चीज़ की थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर करनी है ताकि आप कंफर्टेबल फील कर सको अपनी स्किन में, ताकि आप कॉन्फिडेंट फील करो अपनी लुक्स के लिए, ताकि आप जिससे भी मिलो उसके माइंड में आपकी एक पॉजिटिव इमेज क्रिएट हो। क्योंकि जो लोग ये फिजिकल ग्रूमिंग के एस्पेक्ट को इग्नोर करते हैं ना, उनकी एक नेगेटिव इमेज, एक लेजी पर्सन की इमेज क्रिएट होती है सबके माइंड में। लोगों के माइंड में ये मैसेज जाता है कि ये पर्सन खुद की वैल्यू ही नहीं करता, और जो पर्सन खुद की वैल्यू नहीं करता उसकी वैल्यू और कोई भी नहीं करता।
आपको ये वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि वो कौन से ट्रेट्स और हैबिट्स हैं जिनको अडॉप्ट करके आप अपनी पर्सनालिटी को और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो, मैग्नेटिक पर्सनालिटी बन सकते हो। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।